Welcome to Sri Krishna classes. दोस्तों आज है 2 मई 2020 और 2 मई से जितने भी इम्पोर्टेंट current affairs के क्वेश्चन बनेंगे उसे हम इस वीडियो में कवर करेंगे, साथ ही उससे रिलेटेड इम्पोर्टेंट फैक्ट को भी देखेंगे। पूरा वीडियो को अंत तक देखिएगा। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में बताना। इस बार इस वीडियो का हम टारगेट रखते 1000 लाइक का। आप लोग वीडियो को Like,Share, सब्सक्राइब कीजिएगा तथा अपने दोस्तों के साथ स्टडी ग्रुप में शेयर भी कीजिएगा। दोस्तों अभी एक सीरीज चल रहा है सीधी बात नो बकवास, यानी इसी वीडियो के लास्ट में हम वन लाइनर क्वेश्चन को डेली देखते। चलिए देखते। पहला क्वेश्चन है, किस लैब ने एच कार्ड रोबोट डिवाइस विकसित किया? एच कार्ड रोबोट डिवाइस, किस लैब ने एच कार्ड रोबोट डिवाइस विकसित किया है? तो केंद्रीय मैकेनिकल इंजीनियरिंग अनुसंधान, केंद्रीय मैकेनिकल इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान जो कहाँ स्थित है? दुर्गापुर में। कहाँ है? दुर्गापुर। ये पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर में स्थित है। इसका स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ अंठावन में, 1958 में। अब बात कर ले एच कार्ड की। ये एच कार्ड क्या है? तो इसका फुल फॉर्म है hospital care assistant robotic device. फिर से hospital care assistant robotic device. ये कोविड नाइन्टीन के नमूना को संग्रह करने और उपचार करने के लिए इसे बनाया गया है। H card, hospital care assistant robotic device. आगे देखते हैं, किस संस्थान ने अल्जाइमर अवरोधक विकसित किया? अल्जाइमर अवरोधक विकसित किया है तो J N C A S R. अब इसके फुल फॉर्म की बात कर ले तो Jawaharlal Nehru centre for advanced scientific research. Jawaharlal Jawaharlal Nehru centre for scientific research, ये भारत सरकार के अंदर में काम करता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर में ये काम करता है। चलिए आगे देखते हैं, किस संगठन ने from the great lockdown to the great meltdown report जारी किया? From the great lockdown to the great meltdown report जारी किया है तो अंकटाड। किसने किया है? अंकटाड ने। अब बात कर ले अंकटाड की, तो अंकटाड का फुल फॉर्म क्या होता है? United Nation Conference on trade and development, United Nation conference on trade and development. इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौंसठ में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जेनेवा। और इसका वर्तमान सेक्रेटरी कौन है? मुखीसा क्वेटी, मुखीसा क्वेटी। चलिए आगे देखते हैं। किस देश ने ब्रिक्स विदेश मंत्रियों की बैठक की मेजबानी की है? ब्रिक्स विदेश मंत्रियों की बैठक की मेजबानी की है तो रूस ने। किसने किया है? रूस ने। अब बात कर ले ब्रिक्स की, बात कर ले ब्रिक्स की तो ब्रिक्स जो है पांच कंट्री का एक समूह है, पांच देशों का समूह है, जिसमें बी से ब्रिटेन, आर से रसिया, आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से साउथ अफ्रीका, एस से साउथ अफ्रीका। अब इसमें जो शुरू में जब इसका गठन हुआ था तो ये कहलाता था ब्रिक। इसकी स्थापना कब हुई? 2006 में। और एस यानी कि साउथ अफ्रीका कब आया? 2010 में। अधिकतर एग्जाम में यही पूछता है कि ब्रिक में साउथ अफ्रीका कब ज्वाइन हुआ, तो 2010 में। अब देख ले सऊदी अरब, यहीं पे अभी जी ट्वेंटी का सम्मेलन हुआ। जी ट्वेंटी का जितने भी सम्मेलन हुआ ये सऊदी अरब में हुआ। अब आगे देखते हैं, हाल ही में एक सौ उनहत्तर ट्रॉपिकल चक्रवातों के नाम की नई सूची जारी की है किसने? एक सौ उनहत्तर, वन सिक्सटी नाइन ट्रॉपिकल चक्रवातों की सूची जारी की है किसने? तो भारतीय मौसम विभाग I am D. एक सौ उनहत्तर उष्णकटिबंधीय चक्रवातों का नाम की सूची की है, जो क्या है तो उत्तरी हिंद महासागर, साउथ हिंद महासागर और बंगाल की खाड़ी में ये जो इतने भी ट्रॉपिकल चक्रवात है ये बन सकता है, तो उत्तरी हिंद महासागर और बंगाल की खाड़ी में, जो कि लगभग तेरह देश को प्रभावित करेगा, जो तेरह देशों को प्रभावित कर सकता है। उसमें से कुछ का नाम बताते हैं, तो जैसे देखिए आग हो गया, इस चक्रवात का नाम दिया गया है आग, अम्बुद, गति, घूर्णी, जल्दी, नीर, तेज, व्योम, बेगा, इस तरह से बहुत सारे नाम दिए गए एक सौ उनहत्तर, जिसमें से तेरह देशों को ये प्रभावित कर सकता है। एक बार फिर से मैं नाम बता रहा हूँ जो कुछ इंपॉर्टेंट नेम है। आग, व्योम, अंबुज, गति, जल्दी, नीर, तेज, प्रभोजन, घूर्णी, इस तरह से। चलिए आगे देखते हैं। किस देश की नौसेना Hawaii Mary of the Pacific नाम से दुनिया के सबसे बड़े समुद्री अभ्यास की मेजबानी करेगा? Hawaii Mary of the Pacific, Mary of the Pacific नाम से दुनिया की सबसे बड़ी, दुनिया की सबसे बड़ी समुद्री अभ्यास करेगा ये अमेरिका। यहाँ के अभी वर्तमान राष्ट्रपति कौन? Donald Trump. आगे देखते हैं। राया, राया कृष्णदेव राय ऑफ विजयनगर, राया कृष्णदेव राय ऑफ विजयनगर पुस्तक के लेखक कौन है? तो श्रीनिवास रेड्डी। देखिए विश्वनाथन आनंद का तो इनका एक बायोग्राफी था mind master, mind master. Amish Tripathi, Sita the warriors. आगे देखते हैं। अतुल्य नाम से माइक्रोवेव सैटेलाइजर तैयार करने वाला संस्थान कौन है? ध्यान देना, अतुल्य नाम से माइक्रोवेव सैटेलाइजर तैयार करने वाला संस्थान कौन है? तो D I A T, D I A T यानी कि defence institute of advance technology, जो कहाँ स्थित है? पुणे में। Defence institute of advance technology. आगे देखते हैं। नासा का पहला मंगल हेलीकॉप्टर का नाम क्या है? पहला मंगल हेलीकॉप्टर, नासा का पहला मंगल हेलीकॉप्टर का नाम क्या है? तो एजे न्यूटी, एजे न्यूटी। इसका जो है ये, ये नाम भारत की ही एक सत्रह साल की लड़की, मंगल हेलीकॉप्टर का जो नाम एजेन्यूटी दिया गया है, ये भारत का ही एक सत्रह साल की लड़की जो बनीजा रूपानी, बनीजा रूपानी ने इसका नाम सुझाया था नासा को। नाम ये याद रखना, ये इम्पोर्टेंट है, बनीजा रूपानी। कौन? वनीजा रूपानी, ये भारत की ही लड़की है, सत्रह साल की सिर्फ। चलिए आगे देखते हैं। किस देश ने बौद्धिक संपदा ढांचे के लिए पर्याप्त औसत दर्जे में के सुधार की कमी के लिए भारत को, भारत को प्रायोरिटी वॉच लिस्ट में रखा है? प्रायोरिटी वॉच लिस्ट में रखा है तो अमेरिका ने भारत को अभी प्रायोरिटी वॉच लिस्ट में, यानी इसके औसत सुधार के लिए अमेरिका ने भारत को प्रायोरिटी दिया है। चलिए आगे देखते हैं।
अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस कब मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस लेबर डे कब मनाया गया? तो एक मई को। अब बात कर ले इसकी शुरुआत कब हुई, तो एक मई अठारह सौ छियासी को इसकी शुरुआत की गई थी। वही भारत में इसे कब मनाया गया? तो उन्नीस सौ तेईस, एक मई उन्नीस सौ तेईस को चेन्नई में मनाया गया था, इसलिए उस समय इसे मद्रास दिवस भी कहा जाता था, मद्रास दिवस। इसे सबसे पहले भारत में मनाया गया था चेन्नई में, इसलिए इसे मद्रास दिवस भी कहा जाता था। अब बात करें एक मई से, तो एक मई को ही एक और महाराष्ट्र दिवस भी मनाया जाता है, महाराष्ट्र दिवस भी एक मई को ही मनाया जाता है। बात करें अदर ऑप्शन की, तो तीस अप्रैल, तीस अप्रैल को आयुष्मान भारत दिवस, तीस अप्रैल को आयुष्मान भारत दिवस मनाया गया। बाईस अप्रैल को पृथ्वी दिवस, तीस अप्रैल को क्या था? आयुष्मान भारत दिवस। और चौबीस अप्रैल को पंचायती राज दिवस, चौबीस अप्रैल पंचायती राज दिवस। आगे देखते हैं, हाल ही में किस राज्य सरकार ने उम्बारे आंगनवाड़ी नामक अनूठी पहल शुरू की है? उम्बारे नामक, उम्बारे आंगनवाड़ी नामक अनूठी पहल की शुरुआत की है तो गुजरात सरकार ने। किसने की है? गुजरात सरकार ने। अब बात आई है गुजरात की, तो गुजरात की बात कर ले तो ये है मैप में गुजरात, जो किन किन राज्यों से इसके सीमा लगता है? महाराष्ट्र से, मध्य प्रदेश से और राजस्थान से, और नीचे अरब सागर। अब बात करें गुजरात की, तो गुजरात की राजधानी, राजधानी कहाँ? गांधीनगर। वर्तमान मुख्यमंत्री विजय रूपानी और राज्यपाल आचार्य देवव्रत। राज्यपाल कौन? आचार्य देवव्रत। बात करें गुजरात की और एक्स्ट्रा फैट की, तो सरदार सरोवर बांध, सरदार सरोवर बांध गुजरात में, गिर नेशनल पार्क जो कि एशियाई शेर के लिए फेमस है, गिर नेशनल पार्क भी गुजरात में। वही अभी देख ले तो अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण, हमने पिछले वीडियो में बताया था, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण की स्थापना भी गुजरात के गांधीनगर में किया गया। यही भारत में प्रथम राज्य है जो कि सोलर रूफटॉप, सोलर रूफटॉप में भी ये सबसे आगे और सेकंड में महाराष्ट्र। गुजरात की पुलिस ने अभी पहली बार टेजर गन का प्रयोग किया। कौन सा? टेजर गन का प्रयोग सबसे पहले गुजरात पुलिस ने किया। फिर हाल ही में सुजलाम सुफलाम जल संचय अभियान भी किसने शुरू किया था? गुजरात ने। और अब उम्बारे आंगनबाड़ी परियोजना। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने नेबरहुड क्लासेस शुरू की है? नेबरहुड क्लासेज शुरू की है तो ये हो जाएगा त्रिपुरा। अब बात कर ले त्रिपुरा की, तो त्रिपुरा ही ये वो राज्य है जो कि बांग्लादेश के तीन ओर से घिरा हुआ, इम्पॉर्टेंट है ये। त्रिपुरा अक्सर एग्जाम में पूछता है कि भारत का वह कौन सा राज्य है जो बांग्लादेश के तीन ओर से घिरा हुआ है, तो त्रिपुरा। बात करें त्रिपुरा के पड़ोसी राज्य का, तो मिजोरम और असम। त्रिपुरा का पड़ोसी राज्य मिजोरम और असम। अब देखें त्रिपुरा की, तो त्रिपुरा की राजधानी अगरतला, वर्तमान मुख्यमंत्री विप्लव कुमार देव और राज्यपाल रमेश बैस। अभी हाल ही में त्रिपुरा में लाई हरोबा उत्सव, लाई हरोबा उत्सव को रद्द किया गया कोरोना वायरस के कारण। चलिए आगे देखते हैं। वही देख ले नेबरहुड क्लासेज क्या है, तो गुजरात के जित सॉरी त्रिपुरा के जितने भी टीचर हैं वो अपने आसपास के कम से कम एक टीचर पांच स्टूडेंट को पढ़ाएगा। चलिए आगे देखते हैं। अब है सीधी बात नो बकवास, सीधी बात नो बकवास। इसमें हम लोग क्या देखते हैं, वन लाइनर क्वेश्चन। चलिए देखते हैं, किस राज्य सरकार ने जीवन अमृत योजना, जीवन अमृत योजना शुरू की है, तो मध्य प्रदेश सरकार ने। अब बात कर ले मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और राज्यपाल लालजी टंडन। बात करें मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश में ही पन्ना नेशनल पार्क है, यहीं पे कान्हा नेशनल पार्क है, यहीं पे सतपुड़ा नेशनल पार्क है, माधव नेशनल पार्क है, संजय नेशनल पार्क है और बांधवगढ़ नेशनल पार्क है। याद रखना ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो कि हमेशा एग्जाम में पूछ लिया जाता है। अभी अब बात करें मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश में अभी हाल ही में कोरोना रोगियों को दस हज़ार रुपये देने की घोषणा किया था। मध्य प्रदेश सरकार ने कोरोना रोगी को दस हज़ार रुपया, फिर योद्धा कल्याण योजना इसने शुरू किया, योद्धा कल्याण योजना इसने शुरू किया, फिर जीवन अमृत योजना शुरू किया और फिर जीवन शक्ति योजना भी इसने शुरू किया था। अब आगे देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र में भारत के अगले स्थायी प्रतिनिधि के रूप में किसे नियुक्त किया गया? संयुक्त राष्ट्र में अगले प्रतिनिधि के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो टी एस त्रिमूर्ति को। टी एस त्रिमूर्ति जो कि अठारह सॉरी उन्नीस सौ पचासी बैच के आई ए एस ऑफिसर हैं। अब यहाँ पे देख लेते यू एन यानी संयुक्त राष्ट्र। संयुक्त राष्ट्र की बात करें तो क्या हो जाएगा? संयुक्त राष्ट्र की स्थापना 24 अक्टूबर 1945। संयुक्त राष्ट्र की स्थापना 24 अक्टूबर 1945, हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क और इसका भी वर्तमान प्रमुख एंटोनियो गुतेरस। एंटोनियो गुटेरस। अक्सर एग्जाम में ये पूछा जाता है यूएन दिवस कब मनाया जाता है, संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है, तो 24 अक्टूबर को। आगे देखते हैं, किस राज्य ने बंजर भूमि पर कृषि परियोजना शुरू करने की घोषणा की? बंजर भूमि पर कृषि परियोजना शुरू करने की घोषणा की है तो केरल सरकार ने। किस सरकार ने? केरल। अब बात कर ले केरल की, तो केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम, वर्तमान मुख्यमंत्री पिनरई विजयन, राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान। कुछ और एक्स्ट्रा फैक्ट देखें केरल की, तो केरल में ही है पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य और शांत घाटी। यही हाल में अभी त्रिशूर पूरम उत्सव, केरल का त्रिशूर पूरम उत्सव, त्रिशूर पूरम उत्सव को अभी कोरोना के कारण रद्द किया गया था। यहीं पे मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कर्मी बोट, कर्मी बोट रोबोट को भी लॉन्च किया गया था। फिर यहाँ पे अभी हाल में आयुर रक्षा क्लिनिक और तिरंगा पहल को शुरू किया गया था। केरल में ही शांत घाटी है, केरल में ही शांत घाटी है। अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है शांत घाटी, तो शांत घाटी और फूलों की घाटी, ये दो अक्सर कंफ्यूजन रहता है। तो फूलों की घाटी जो है उत्तराखंड, इसको हम कैसे याद रखेंगे, तो उत्तराखंड देवों की भूमि कहलाता है, तो वहाँ देवों के लिए फूल यानी फूलों की घाटी उत्तराखंड और शांत घाटी केरल। आगे देखते हैं, मूडीज ने 2020 में भारत के जीडीपी कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया तो zero point zero two percent, zero point zero two percent. वही देखे तो इसने ही पहले, मूडीज ने ही पहले कितना बोला था, 2.5%, जिसे घटा करके कितना कर दिया, 0.2%। फिच रेटिंग ने क्या किया था, फिच रेटिंग ने 0.8% बताया। आगे देखते हैं, किस राज्य सरकार ने ऑनलाइन शतरंज टूर्नामेंट आयोजित करने की घोषणा की है? ऑनलाइन शतरंज टूर्नामेंट आयोजित करेगा तो कर्नाटक सरकार। कर्नाटक सरकार ने अभी कोविड नाइन्टीन राहत कोष में धन जुटाने के लिए ऑनलाइन शतरंज टूर्नामेंट आयोजित करेगा। चलिए आगे देखते हैं, हाल ही में बहरीन में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया? बहरीन में भारत का अगला राजदूत पीयूष श्रीवास्तव का भी एक और नियुक्त किया गया तो दीपक मित्तल को, दीपक मित्तल को, दीपक मित्तल को कतर का, कतर का राजदूत नियुक्त किया गया था। आगे देखते हैं, किस राज्य सरकार ने वन स्टॉप वेबसाइट लॉन्च की है? वन स्टॉप वेबसाइट लॉन्च की है तो दिल्ली सरकार ने। वन स्टॉप वेबसाइट दिल्ली सरकार ने। अभी दिल्ली सरकार ने हाल ही में वहाँ पे एक फाइव टी फाइव टी परियोजना भी लॉन्च किया था और शील्ड परियोजना लॉन्च किया था। तो फाइव टी से अगर देखें तो फाइव टी का मतलब है testing, tracing, treatment, team work और ट्रैकिंग। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, फाइव टी का मतलब है testing, tracing, treatment, team work और ट्रैकिंग। वहीं यहाँ पे ही अभी शुरू किया गया था shield, S H I E L D, shield को भी लॉन्च किया गया था, ऑपरेशन शील्ड। इसमें भी इसका फुल फॉर्म क्या है तो एस से स्प्लिटिंग ऑफ एरिया, फिर एच से होम क्वारंटाइन, आई से isolation of infected patients, E से इसेंशियल सर्विस इंश्योर्ड, एल से लोकल सैनिटाइजेशन, डी से डोर टू डोर सर्वे। अब आगे देखते हैं, किस संस्थान ने एक बहुत बहुल स्तर बहुल स्तर सैनिटाइजर डिजाइन किया? बहुल स्तर सैनिटाइजर डिजाइन किया है तो आईआईटी भुवनेश्वर। अगला है कतर में भारत का अगला राजदूत, हमने अभी बताया था भारत का अगला राजदूत दीपक मित्तल को नियुक्त किया गया। आगे देखते हैं तो यह है answer of last video question, यानी पिछले वीडियो का आंसर। हाल ही में किस बॉलीवुड एक्टर का निधन हुआ है तो इरफान खान का। आगे देखते क्या है तो क्वेश्चन फॉर यू, हाल ही में सतर्कता आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। साथ ही वीडियो को आप लोग लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। इस बार का जो लक्ष्य है वो एक हज़ार लाइक का है, इसको आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और इस टारगेट को पूरा करने में आप लोग सहयोग करें। Thank you. आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही लाइक शेयर कमेंट करिएगा। धन्यवाद।